सब्सक्राइब कीजिए स्पोर्ट सेज यूट्यूब चैनल को और दवाईए बेल आइकन को ताकि आपको हमारी वीडियोज मिले सबसे पहले दोस्तो अगर आप भी भारती टीम की जीत से खुश है तो वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा दोसो भारत और वेसंडीज की टीम के बीच में चल रही तीन मैचों की ओडियाई सीरीज आखिर कार भारती टीम की जीत के साथ खतम हो चुकी है आपको बता दे कि भारती टीम ने सीरीज को दो शूने और क्लीन स्वीप से जीता है पहला मकाबला तो इस सीरीज का बारिश के करन रद हो गया था लेकिन फिर अगले दो मकाबले भारती टीम ने अपने बहतरी इन प्रदेशन के बलबूते पर जीत लिए अब अगर खास दोर पर बात करिजियए सीरीज के तीसरे टीयाई मकाबले की आपको बता दे कि सबसे पहले तो इस मुकाबले में टॉस जीत कर वेसिंडीज की टीम का फैसला यह था कि वह पहले बल्लेबाजी करेंगे बल्लेबाजी में वेसिंडीज की टीम की शिरुवात बेहदी जोड़ा रही ओपनिंग जोडी के अबले बास क्रिस गेल से लेकर इविन लिस ने भी बड़े बड़े शॉट्स लगाने शुरू कर दिये थे टीम का स्कोर डेड़ सो के पार गया ही था कि मैदान में बारिश आ गई इसके बाद एक के बाद एक विकेट गिरते हो चले गए क्योंकि भारती टीम के गेंदबासों ने मुकाबले में अपनी पकड बना ली थी कुल मिलाकर वेसनिडीस की टीम साथ विकेट गवाकर 240 रंड बना पाई ऐसे में बलेबासी का सारा दारमदार आगया कपतान विराट कोली और श्रे सेयर के कंधों पर और दोनों ही खिलाडियों ने बखूब भी अपनी जिम्मेदारियों को निभाया लगबग अन तक दोनों ही खिलाडी क्रीस पर रहे और अपनी टीम को जिताकर ही वापस लोटे विराट कोली ने तो मैदान में शतक तक जड़ दिया जिसकी वज़े से भारती टीम को जीतने में आसानी हुई कुल मिलाकर दोस्तों भारती टीम इस सीरीस की विज़ेता बन चुकी है पुर दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भारती टीम ने 3 और डियाई मुकाबले को 6 विकट के बड़े अंतर से जीत कर अब इस सीरीस को ही अपने नाम कर लिया है इस सीरीज का यह अंतिम मुकाबला वाकई में काफी ज़्यादा रोमान चक रहा एक समय पर जब भारते क्रिगटीम हार रही थी तब विराट कोली ने श्रेय सेयर के साथ मिलकर ना सरफ अपनी टीम को जिताया बलकि यह भी बता दिया है कि मुश्किल समय में भारते क्रिगटीम के बल्लेबास अच्छा प्रदैशन करना जानते हैं खर दोस्तो भारते टीमनी ओड़िया है जिसका सारा श्रेय फिलाल तो श्रेय सेयर को दीया जा रहा है तो भारते टीम किस विषाल जीत के बाद कफ्टान विराट गूली ने सब का दिल भी जीता ऐसा कोई खिलाडी नहीं रहोगा विराट कोली की स्पीच में जिसकी उन्होंने तारीफ ना करी हो साथ ही उन्होंने रोही शर्मा को लेकर भी कुछ ऐसी खास बाते कहीं कि उन्होंने करोडों भारतियों का दिल जीता है आपको बता दे के मैच के बादी प्रेस कोंफरेंस में जब विराट कोली को मैन अफ दा मैच वा प्लेयर अफ दा सीरीस के अवर्ड से नवाजा गया तो नोंने बाचीत करते हुए कहा कि वेस्ट इंडीस की टीम के खिलाफ ओड याई सीरीस में हमारी जीत काफी जादा माइने रखती है वर्ल्ड कप 2019 में हारने के बाद यह जीत हमारी नई शुरुवात की एक शुरुवात है अभी खिलाडियों ने इस सीरीस के लिए काफी जादा मैनत करी थी और जिन खिलाडियों को मौका मिला है जैसे की श्रे सेयर नवदीप सैनी वाख खलील एहमत खिलाडियों ने तो इस मौके को पूरी तरीके से बुनाया और अपनी टीम के लिए 100% प्रदेशन करके दिखाया सबी खिलाडियों के प्रदेशन से बेहदी कुश्यों और आशा करता हूँ के भविष्चे में भी मौका मिलने पर सबी अपने देश के लिए ऐसा प्रदेशन कर पाएं साथ ही हमारी टीम के उपकप्तान रोही शरमा ने टी-20 सीरिज से लेकर वन डे सीरिज में अपनी जिम्मेदारी को खूब निभाया भले उन्होंने कम रन बनाए हो लेकिन फिल्डिंग सेट करने से लेकर सबी खिलाडियों को मोटिवेट करने तक रोई शर्मा हमेशा साथ थी मुझे पूरे एकिन है कि हमारी टीम के युवा खिलाडी उनके साथ रहकर भी काफी कुछ सीखे होंगे और रंत में मैं यही कहना चाहूंगा कि इस ओडियाई सीरीज में क्लीन स्वीप से जीत यह हमारी पूरी टीम की जीत है हर एक उस खिलाडी की जीत है जिसने यहां तक पहुँचने तक कड़ी मेहनत करी कुछ खिलाडी उने रं नहीं बनाएं लेकिन ऐसा नहीं के वा आगे चलकर रं नहीं बना पाएंगे मुझे पूरे एकिन है कि सब अपनी जगा आगे चलकर ऐसे ही प्रिदेशन करेंगे दोस्तों विराट कोली ने जितने शान सबाब से सबकी तारीफ करी उसके बाद उनकी भी तारीफ हर जगा की जा रही है भले ही विराट कोली फील्ड पर थोड़े अग्रेसिव दिखते हों लेकिन जिस तरीके से उन्होंने सब की तरीफ करी वैसाई में दिल जीतने वाला है और खास दोर पर रोही शर्मा के लिए विराट कोली की यह बाते कहाना तो काफी जादा माइने रखता है लेकिन दोस्तों आप सबी को क्या लगता है विराट कोली वर रोही शर्मा में से कौन एक बहतरीन खिलाडी है इस बात का जवाब कमेंट सेक्शन में जरूर दीजेगा पर ऐसी सभी ताजा खबरों के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को धन्यवाद